हाँ तो भाई तो आपको पता ही चलिया हो कि जो BGMI है वो प्लेश्टोर एप इस्टोर से रिमोग कर दिया गया है और भाई ये इंडिया में बैन हो चुक है लेकिन इसके पीछी का रीजन है भी तक आपको पता नहीं चला होगा तो आज हम इस वीडियो में इसकी रीजन के बात करने वाले कि भाई BGMI इंडिया में क्यों बैन हुआ या यूकर दुबारा क्यों बैन हुआ तो आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो आर्म भोगरते हैं तो परसो रात की बात है कि फॉर्स्ट अफोल जो BGMI तो उसे प्लेश्टोर से रिमोग किया गया तो सब स पीछे का रिजन किसे को नहीं पता चल रहा था तो भाई यह जो पीछे का रिजन से इंडियान गौवर्न ने ऑफिसल तरीके से बैन किया है वह इस आईटी एक्ट सिक्टी रिजन क्योंकि आल्लेडी बात किसे तो जो BGMI यह वह आल्लेडी पबजी ही था आपको भी पता ह हम यह पता बस खाली नेम में चेंजिस किये गया थे और इसके मल्टीबल रिजन्स हो सकते है बैन करने के लेकिन जो एक मेन रिजन उस सिक्टी यह बाता जारे जो इनका आईटी एक्ट में आता है यानि डेटा से क्योटी का रिजन किसे कावस जो डेटा है वो चाइना भी तो उन्होंने यह रिजन दिया था लुक्षण उसके बाद में और फाइनली ऐसा पता चल गया है यह 90 परसंट सच है हां में 100 परसंट क्यों यह बोलो भी गवर्मेंट की तरफ सभी ऑफिसल स्टेटमेंट नहीं आए इसके 90 परसंट सच बोलते 10 परसंट हम गवर्मेंट के जब गवर्मेंट के तरफिसल स्टेटमेंट आ जाएगा तो 100 परसंट हो जाएगा लेकिन जो लीक ही 90 परसंट मेरी साब से सच है वैसे मल्टिपल लीजिंश ऑज भी हो सकते हैं तो लगनाओ को एक लड़का ने भाई जो अपने पैरेंस की हत्या कर दी थी पर उसका बात क दी जे तो हमारा मांसून सीजन हुआ था वहां भी इसको पर चर्चा की गई थी यह तो पब्जी ही इसमें जो टैंसेंट के भी है जब बैं हुआ चाइना की वहां के उनकी प्राइस वह डाउन पड़ गई थी तब कुछ बात गई तो आई जाता है तो आपको इसमें बद और इसका जो connection 100% fix है कि चाइने के साथ ने बताया जा रहा है इसके लिए इंडिया में से बैं कर दिया गया है और भाई चला गया तो वापस आने के चांसे नहीं है मुझे तो नहीं लगता वापस आएगा क्योंकि Free Fire को कितने दिन होगा है बैं किया हुए आज तक वो आया करने उसे बीदा बाचन और exciting वीडियो सबसे पहले देखने के लिए